केंद्रीय मंत्री किरण रिजिजू नागपुर आए थे। इस दौरान उन्होंने पत्र परिषद में पत्रकारों से विविध मुद्दों पर संवाद साधा।
बहुत सारा बिल्स तो आते रहेंगे और उस पर चर्चा करेंगे तो बहुत लंबा विषय हो जाएगा, लेकिन जो वक्फ अमेंडमेंट बिल को हमने जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी में भेजा है, वो कमेटी दौरा कर रहे हैं और मुंबई का भी दौरा करके उन्होंने ख़त्म कर लिया है। हमने जब जेपीसी बनाया तो उसमें एक प्रावधान टर्म्स ऑफ रेफरेंस दिया था कि अगले सत्र यानी कि शीतकालीन विंटर सेशन पार्लियामेंट का पहला सप्ताह का आखिरी दिन से पहले तक रिपोर्ट पार्लियामेंट में पेश होना है। तो जैसे पेश होगा उसमें कितना रिकमेंडेशंस आएंगे, कितना हमको उस पर अध्ययन करना है, कितना उसको बदलाव लाना है, एक्सेप्ट करना, कितना को मान्यता देना, ये प्रक्रिया को निर्भर करता है। लेकिन हम तो प्रतिबद्ध है कि हम इस बिल को पारित करेंगे।
केंद्रीय संसदीय कार्य और अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री और बीजेपी नेता किरेन रिजिजू ने शुक्रवार को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कांग्रेस पार्टी पर तीखा हमला बोला। उन्होंने कहा कि राहुल गांधी का विपक्ष के नेता के रूप में होना भारत के लिए एक श्राप है। उन्होंने दावा किया कि राहुल गांधी ने न तो संविधान पढ़ा है और न ही वे इसकी भावना को समझते हैं। उन्होंने कहा कि राहुल गांधी जैसे व्यक्ति का विपक्ष का नेता बनना हमारे देश के लिए अभिशाप है। मेरा मानना है कि ऐसे व्यक्ति का संविधान को छूना भी अनुचित है।
तो उन्होंने सबसे पहले संविधान यात्रा निकाला। संविधान यात्रा निकालने का मूल कारण ये था कि संविधान तो मिला है, लेकिन संविधान के अंदर में जो मूल बातें हैं उसको लोगों तक पहुंचाना है। इसलिए मोदी जी मुख्यमंत्री थे तो संविधान यात्रा निकाला। बाद में मोदी जी प्रधानमंत्री बने तो प्रधानमंत्री बनने के बाद उन्होंने 26 नवंबर को संविधान दिवस मनाने का घोषणा किया। उससे पहले संविधान दिवस हमारे देश में नहीं मनाते थे। पहली बार हमारा देश में इतना बड़ा फैसला हुआ और हम हमारे हाथ में संविधान जो मिला है उसको मनाने का प्रक्रिया शुरू हुआ। लेकिन पिछली बार जब लोकसभा चुनाव हो रहे थे तो महाराष्ट्र के अंदर में और देश भर में संविधान बचाना है करके कुछ लोगों ने नारा लगाया है। आज मैं वो प्रतिक्रिया आपको देना चाहता हूं। जिन लोगों ने बाबा साहेब को अपमान किया, जिन लोगों ने बाबा साहेब को मजबूर किया मंत्री पद से इस्तीफा देने के लिए और जिन लोगों ने बाबा साहब को रिकॉग्निशन नहीं दिया, 1990 में जब कांग्रेस सरकार हट गई तब जाकर के बाबा साहब को भारत रत्न अवार्ड तब मिला है। और वो लोग संविधान का कॉपी हाथ में लिए और ये बताते हैं कि मोदी सरकार फिर आया तो संविधान हटा देगा। ये बोलने वाले लोग तो जिंदगी भर बाबा साहब को तो मानते नहीं थे। मेरे मन में दुख और गुस्सा एक साथ इसलिए आया कि हम जिस समुदाय से आते हैं, हमारे समुदाय के लोग इस दुष्ट प्रचार में कई लोग विश्वास किया है। मैं कहने वाला हूं, मैं अपने ही एससी एसटी के कम्युनिटी, मेरे अपने बौद्ध कम्युनिटी के लोगों को, खास करके महाराष्ट्र में जो लोग हैं, मैं उनको कहना चाहता हूं, अगर हम ही बेवकूफ बनते रहेंगे, हम बाबा साहब जब जिंदा थे और आज बाबा साहब हमारे बीच में नहीं है, और आज भी अगर हम नहीं समझेंगे और हम आज भी बेवकूफ बने रहेंगे तो फिर बाबा साहब के आत्मा को कितना दुख पहुंचेगा। हमारे यहां तो ये प्रचार से कोई काम नहीं हुआ, हमने तो कांग्रेस का जमाना भी जब्त कर दिया, लेकिन महाराष्ट्र के अंदर में मेरे ही बिरादरी के लोग, अपने बौद्ध समुदाय के लोग, हमारे एससी एसटी के लोग ये दुष्प्रचार में कैसे विश्वास किया है। मैं तो बहुत गुस्सा भी हूं। मैं अपने एसटी एससी कम्युनिटी और मेरे बौद्ध समुदाय को मैं कहना चाहता हूं, अगर हम ऐसा व्यवहार करेंगे तो फिर बाबा साहेब के आत्मा को तो शांति नहीं मिलेंगे और हमको कोई माफ नहीं करेंगे। हम इतना बेवकूफ नहीं बन सकते हैं। ये लोकतंत्र है, संविधान से चलता है। जो प्रधानमंत्री ने संविधान को पहचान दिया, जिस इंसान ने बाबा साहेब का काम किया हुआ जितने भी योगदान है उसको देश के सामने में लाया और संविधान को पूजा किया, उसी इंसान के खिलाफ जो दुष्प्रचार करने पर कैसे विश्वास कर सकते हैं। मोदी जी प्रधानमंत्री बनने के बाद बाबा साहेब को लेकर के जो सबसे बड़ा काम हुए हैं, पांच तीर्थ स्थल, बाबा साहेब का जन्म स्थान महू में और बाबा साहेब का शिक्षा भूमि लंदन में, जिस घर में उस, उन्होंने बैठ करके वकालत की पढ़ाई की, उस घर को खरीदा और हमारा राष्ट्र प्रॉपर्टी बना के उसको म्यूजियम बनाया। दिल्ली में जहां रह करके बाबा साहेब ने अपना संविधान रचना करने का काम किया, वहां उसका जो घर है उसको म्यूजियम बना करके, और फिर जहां उनका निधन हुआ महापरिनिर्वाण भूमि, और फिर मुंबई में चैत्य भूमि, ये दीक्षा भूमि से लेकर के चैत्य भूमि तक, उनका कर्म भूमि से लेकर के महापरिनिर्वाण भूमि तक, जिस प्रधानमंत्री मोदी जी ने एक पहचान दिया और नए तीर्थ स्थल के रूप में स्थापित किया, उसी को ये आरोप लगाते हैं कि संविधान हटाने वाले हैं। इसलिए ये मैं nagpur में बहुत पवित्र भूमि है, यही दीक्षा भूमि है, और यही से मैं आह्वान करना चाहता हूं, सिर्फ महाराष्ट्र के लोगों को नहीं, पूरे देश के लोगों को। अगर हम इस स्तर पर राजनीति को ले जाएंगे तो फिर हमको कोई माफ नहीं करेगा। मैं बुद्ध भगवान के चरणों में आज ऐसे व्यवहार करने वालों के बिहाफ से मैं माफी मांगता हूं और फिर मैं चेतावनी देना चाहता हूं, जो संविधान में लिखा है उसको मानते ही नहीं, जिस पार्टी ने संविधान को हत्या करने का काम किया, संविधान का हत्या कब हुई? 1975 में, 1975 में इमरजेंसी लागू करके संविधान का हत्या किया गया और जिंदगी भर बाबा साहेब को अपमान किया, बाबा साहब को भगा भगा के हराया। बाबा साहब जहां जाते थे, जहां से चुनाव लड़ते थे, वहां पीछा करके कांग्रेस वालों ने उसको हराया। और आज उसी संविधान के कॉपी को पकड़ करके संविधान की रक्षा का बात करता है, उनको शर्म आना चाहिए। मैं संविधान के जो पन्नों के बारे में नहीं जानकारी रख करके संविधान पकड़ के नाटक करते हैं, उनको चेतावनी देना, चेतावनी देना चाहता हूं। मैं इस देश का पार्लियामेंट्री अफेयर्स मंत्री भी हूं। संविधान का रक्षा करना हमारा दायित्व है। मैं संसदीय कार्य मंत्री होने के नाते पार्लियामेंट का संचालन करने का जिम्मेदारी है, इसलिए पार्लियामेंट में जिन्होंने संविधान के कॉपी को पकड़ करके बाबा साहेब का अपमान करने का जो नाटक किया, उन लोगों को भी मैं यहाँ से चेतावनी देना चाहता हूँ। अगर ज़्यादा नाटक करोगे तो फिर हमको सड़क पे उतरना पड़ेगा। और महाराष्ट्र में हमारा एससी एसटी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, हमारे भारत देश में सबसे ज़्यादा बौद्ध का संख्या भी महाराष्ट्र में है। इसलिए मैं विशेष करके आज दीक्षा भूमि में आ करके मैं ये बात कह रहा हूँ। हमने एक निर्णय किया है, पूरे महाराष्ट्र में बाबा साहेब के नाम से जुड़े हुए जितना भी स्थल है, हर एक जिले में हम संविधान भवन का हम कंस्ट्रक्शन करेंगे, हम निर्माण करेंगे। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री जी से मैंने बात किया, महाराष्ट्र के उप उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस से मैं बात किया, क्योंकि मैं अल्पसंख्यक मंत्रालय का भी प्रमुख हूँ। माइनॉरिटी अफेयर्स मंत्री होने के नाते हमारे देश में छः अल्पसंख्यक समुदाय हैं, उसमें मुस्लिम है, क्रिश्चियन है, सिख है, बौद्ध है, जैन है, पारसी है। मैं एक जो इम्प्रेशन बना के रखा था इस देश में, उसको भी ख़त्म करना चाहता हूँ। कांग्रेस के ज़माने में माइनॉरिटी अफेयर्स मंत्रालय को मुस्लिम अफेयर्स मंत्रालय बना के रखा हुआ था, और माइनॉरिटी मतलब सिर्फ मुस्लिम, और माइनॉरिटी कमीशन को भी अध्यक्षता करने का अधिकार सिर्फ मुसलमानों को दिया हुआ था। ये कितना बड़ा अपमान है बाकी लोगों को कि कांग्रेस ने रूल बना दिया कि माइनॉरिटी का कमीशन है, उसका अध्यक्षता सिर्फ एक मुसलमान ही कर सकते हैं। और कांग्रेस के प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी ने कहा कि इस देश में जितना भी हमारा संपदा है उसमें पहला अधिकार मुसलमानों का है। सार्वजनिक बयान दिया, मैं उसका भी घोर निंदा करता हूं। ये कहना चाहिए कि इस देश में जितना संपत्ति है उसमें पहला अधिकार गरीबों का है, ये कहना चाहिए था।
कैमरा पर्सन राजकुमार मोहट के साथ क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट।